नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मेरा नाम है देव सागर। आज हम जानेंगे rishi sunak biography. बने रहे वीडियो के लास्ट तक। ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री rishi sunak पर स्थानीय पुलिस द्वारा चलती कार में सीट बेल्ट नहीं लगाने के लिए 50 पाउंड का जुर्माना लगाया गया था। वे वेस्टमिंस्टर के सबसे धनी राजनेताओं में से एक हैं, जो ब्रिटेन के पहले अश्वेत नेता हैं। उन्हें आधिकारिक तौर पर किंग चार्ल्स द्वारा पूर्व पीएम लिज ट्रस की जगह सरकार बनाने के लिए कहा जाएगा, जो पद से इस्तीफा देने से पहले केवल 44 दिनों तक नौकरी में रहे थे। 7 जुलाई 2022 को boris johnson के इस्तीफे के बाद भारतीय मूल के ब्रिटेन के राजनेता rishi sunak के ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बनने के अभियान को ब्रिटेन के उप प्रधानमंत्री डोमिनिक राब और परिवहन मंत्री ग्रांट शाप्स से समर्थन मिला, जिन्होंने अपने पद से हटने का फैसला किया। sunak को वापस करने के लिए खुद के नेतृत्व की बोली। वीडियो शुरू होने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। हम आपको ये से ही और वीडियो लाते रहेंगे।
41 वर्षीय rishi sunak ने 2020 से 2022 तक राजकोष के चांसलर के रूप में कार्य किया। इससे पहले उन्होंने 2019 से 2020 तक ट्रेजरी के मुख्य सचिव के रूप में कार्य किया था। rishi sunak कंजर्वेटिव पार्टी के सदस्य हैं, जो सदस्य रह चुके हैं 2015 से रिचमंड यॉर्क के लिए संसद। rishi sunak का जन्म 12 मई 1980 को साउथहैम्पटन, हैम्पशायर, दक्षिण पूर्व इंग्लैंड में भारतीय माता पिता यशवीर और उषा sunak के यहाँ हुआ था, जिनका जन्म क्रमश केन्या और तंजानिया में हुआ था। उनके पिता एक सामान्य चिकित्सक थे, जबकि उनकी मां एक फार्मासिस्ट थी, जो एक स्थानीय फार्मेसी चलाती थी।
sunak के दादा दादी पंजाब प्रांत, ब्रिटिश भारत में पैदा हुए थे और 1960 के दशक में पूर्वी अफ्रीका से ब्रिटेन आ गए थे। sunak तीन भाई बहनों में सबसे बड़े हैं। उनके भाई संजय एक मनोवैज्ञानिक है और उनकी बहन राखी विदेश, राष्ट्रमंडल और विकास कार्यालय में मानवतावादी, शांति निर्माण, संयुक्त राष्ट्र कोष और कार्यक्रमों के प्रमुख के रूप में काम करती है। अगर आप rishi sunak के फैन हैं तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। ब्रिटेन के पूर्व पीएम boris johnson के इस्तीफे के एक दिन बाद 8 जुलाई 2022 को rishi sunak ने घोषणा की कि वह boris johnson की जगह कंजर्वेटिव पार्टी लीडरशिप इलेक्शन में उम्मीदवार के रूप में खड़े होंगे।
boris johnson का समर्थन करने वाले रूढ़िवादी राजनेताओं ने प्रधानमंत्री को नीचे लाने के आरोप में rishi sunak की आलोचना की। sunak ने हॉस्पिटैलिटी उद्योग में नौकरियों का समर्थन और सृजन करने के लिए 30 pound billion eat out to help out योजना का अनावरण किया। भाग लेने वाले कैफे, पब और रेस्तरां में प्रति व्यक्ति 10 पाउंड तक 50% पर सरकार सब्सिडी वाले भोजन और शीतल पेय। ये ऑफर 3 से 31 अगस्त 2020 तक सोमवार से बुधवार तक उपलब्ध था। जबकि कुछ इस योजना को सफल मानते हैं क्योंकि इसने भोजन में 849 पाउंड मिलियन की सब्सिडी दी है, अन्य असहमत हैं। वारविक विश्वविद्यालय के एक अध्ययन से पता चला है कि इस योजना ने कोविड-19 संक्रमणों में 8% से 17% के बीच वृद्धि में योगदान दिया है। rishi sunak ने अगस्त 2009 में अक्षता मूर्ति के साथ शादी के बंधन में बंध गए। इस जोड़े की दो बेटियां हैं। उनकी पत्नी भारतीय अरबपति एनआर नारायण मूर्ति की बेटी है और कैटमारन वेंचर्स में निदेशक के रूप में कार्य करती है। वह अपना फैशन लेबल भी चलाती है और ब्रिटेन की सबसे धनी महिलाओं में से एक है। rishi sunak की पत्नी अक्षता मूर्ति के पास गैर अधिवासित स्थिति है, जिसका अर्थ है कि उन्हें उस आय पर कर का भुगतान करने की आवश्यकता नहीं है जो उन्होंने यूनाइटेड किंगडम में रहते हुए विदेश में अर्जित की थी। मूर्ति विशेष स्थिति को सुरक्षित करने के लिए लगभग 30,000 पाउंड का भुगतान करती है, जिससे वह ब्रिटेन के करों में अनुमानित 20 मिलियन पाउंड का भुगतान करने से बच जाती है। rishi sunak द्वारा प्रधानमंत्री के लिए चलने की घोषणा के दौरान उठे मामले पर मीडिया विवाद के बाद अक्षता मूर्ति ने 8 अप्रैल 2022 को घोषणा की कि वह अपनी वैश्विक आय पर ब्रिटेन के करों का भुगतान करेगी। उसने आगे कहा कि वह नहीं चाहती कि यह एक ऐसा मुद्दा हो जो उसके पति की योजनाओं से ध्यान भटकाए। कथित तौर पर यह भी पता चला कि rishi sunak ने 2021 तक 2000 के दशक में हासिल किए गए अमेरिकी स्थायी निवासी कार्ड को जारी रखा था, जिसमें चांसलर बनने के 18 महीने बाद भी शामिल था, जिसके लिए यूएस टैक्स रिटर्न भरने की आवश्यकता थी। दोस्तों, आशा करता हूं आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अपने दोस्तों और अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर करें और लोगों को भी इसकी जानकारी दे। और चैनल सब्सक्राइब कर लेना, नए वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। Thank you.